ओम नमस्षिवाई तंत्र के रचैता भगवान शिव को मेरा नमस्कार है आज मैं आपको बताऊंगा एक ऐसा गुप्त मोहिनी मंत्र जिससे कि आप किसी को भी अपने वशी भूत कर सकते हैं यति प्राचीन मोहिनी मंत्र है जो कि लाखों वर्षों से आम जंता से छुपाया गया है इसकी एक तालिस दिन की साधना से आप अपने मनुवांचित पल पा सकते हैं किसी को वशीभूत करना हो किसी को अनुकूल करना हो तो ये मोहिनी मंत्र आप के लिए सटीक बैठेगा और ये इतना चमतकारी है कि एक दो दिन में ही आपको असर दिखाना शुरू करतेगा इस मंत्र में पूरा विश्वास रखकर यदि आप एक तालिस दिन तक करते हैं तो निश्चित ही सफलता आपकी होगी इसकी विधी के बारे में जानते हैं क्या-क्या इसमें साबधनिया रखनी होगी क्योंकि बिना विधी के कोई भी मंत्र काम नहीं करता है तो इस मंत्र की विधी कुछ ऐसी है कि इसको ग्रहन काल में सिद्ध करना होता है चाये सूर्य ग्रहन हो, चंद्र ग्रहन हो, होली दिवाली इन में इसकी 11 माला अगर आप जाब कर लेते हैं तो यह सिद्ध हो जाता है और इसके बाद इसको किसी भी सुपारी में पढ़कर किसी को खिला दी जाती चाहे उसकी आप कोई खीर बना दें या फिर किसी भी तरह से खिला दें तो सामने वाला वशी भूत हो जाता है तो मंत्र कुछ इस प्रकार है ओम नमो काला कलवा काली रात जिसकी पतली मांझी रात काला कलवा बाट वाट सोती को जगाई लाव बैठी को उठाई लाव खड़ी को चलाई लाव वेगी लाव मोहिनी जोहिनी चल राजा की ठाव अमूकी के तन में चटपटी लगाव जी आले तोडे जो कोई खाए हमारी इलाईची कभी न छोड़े हमारा साथ घर को तजे, बाहर को तजे, घर के साई को तजे हमें तज और कने जाए तो, छाती फाड तुरत मर जाए सत्य गुरु आदेश, गुरु की शक्ती मेरी भक्ती, फुरो मंत्र, इश्वरो वाचा इश्वर महादेव की वाचा से टरे, तो कुम्भी नरक में पड़े तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये काला कलवा का मंत्र है और काला कलवा के बारे मैं आपको पहले ही बता चुकाओं कि ये बहुत ही पाउरफुल होते हैं, जो काले कलवी के मंत्र होते हैं तो इस मोहनी को आप ग्रहन काल, सूर्य ग्रहन में, होली दिवाली पर, किसी इलाइची पर अभी मंत्रित कर दीजे और उसके बाद इसको किसी को भी खाने कर दीजे तो वो देखते ही देखते आपके वशिभूत हो जाएगा मंत्र एक बार फिर से बता देता हूं क्योंकि बहुत लंबा है ओम नमो काला कल्वा काली रात जिसकी पुतली माझी रात काला कल्वा वाट वाट सोती को जगाई लाओ, बैठी को उठाई लाओ, खड़ी को चलाई लाओ, वेग लाओ मोहनी जोहनी, चल राजा की ठाओ अमूकि के तन में चटपटी लगाओ जी आले तोडे जो कोई खाए हमारी इलाईची कभी न छोड़े हमारा साथ घर को तजे बाहर को तजे घर के साई को तजे हमें तजे और कने जाए तो छाती फाड तुरत मर जाए सत्य गरु आदेश गुरु की शक्ती मेरी भक्ती फूरो मंत्र इश्वर वाचा इश्वर महादेव की वाचा से टरे तो कुम्ब नरक में पड़े तो इस तरह से आपको इस मंत्र का ग्यारा माला जाब कर लेना है किसी नदी तट पर जाकर गुफा मंदिर या किसी भी ऐसे जगह पर जहाँ पर की भीड़ भाड़ना हो एकांत में जाकर इसका जाब कीजिगा तो होगा कुछ ऐसा कि जो सामने वाला व्यक्ति है वो आपके प्यार में बावरा हो जाएगा इस मंत्र से नजाने कितनों के काम मैंने बनाए है लगबग दस साल पहले मैंने ये पोस्ट किया था और जिस जिसने ये इलाइची बनाई थी उनमें से एक भी ऐसा नहीं है जिसके काम ना बने हो और इस मंत्र में आपको कुछ सावधानिया रखनी होगी जैसे कि मास मदिरा का प्रयोग नहीं करना है आसन आपका उन का रहेगा और जो आपका दिशा रहेगी वो होगी पूर्व की और पूर्व की और मुख करके फिर आपको ये जब करना है और इसको आप पूर्णिमा पे भी कर सकते हैं पूर्णिमा पे भी जैसे हर महीने पूर्णिमा आती है तो उसमें भी आप इसका जाब कर सकते हैं और अगर किसी भी तरह की कोई दिक्कत परिशानी आये तो कॉल कर सकते हो 999-284-1625 पर और वाटसप कीजेगा तो आपकी पूरी सहायता की जाएगी और इसका किसी भी अनिश्ट कारियों में प्रियोग ना करें यदि आपके मन में सच्चा प्यार हो तभी इसका प्रियोग कीजेगा अन्यथा ये चीजे जो हैं ये आपके लिए नुकसान का घर भी हो सकती है इनको जब भी करें सोच समझ के करें यदि आप किसी कानिष्ट करने के लिए करते हो तो ये चीज़े जो है ये काफी घातक हो जाती है धर्नेवाद